मेरे प्यारे देशवासियो, 25 सितंबर को देश की महान संतान pandit dindayal upadhyay जी की जन्म जयंती होती है। दीनदयाल जी पिछली सदी के सबसे बड़े विचारकों में से एक हैं। उनका अर्थदर्शन, समाज के सशक्त करने के लिए उनकी नीतियाँ, उनका दिखाया अंत्योदय का मार्ग आज भी जितना प्रासंगिक है उतना ही प्रेरणादायी भी है। तीन साल पहले 25 सितंबर को उनकी जन्म जयंती पर ही दुनिया की सबसे बड़ी health assurance scheme Ayushman Bharat योजना लागू की गई थी। आज देश के दो सवा दो करोड़ से अधिक गरीबों को आयुष्मान भारत योजना के तहत अस्पताल में 5 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज मिल चुका है। गरीब के लिए इतनी बड़ी योजना दीनदयाल जी के अंत्योदय दर्शन को ही समर्पित है। आज के युवा अगर उनके मूल्यों और आदर्शों को अपने जीवन में उतारें तो ये उनके बहुत काम आ सकता है। एक बार लखनऊ में दीनदयाल जी ने कहा था, कितनी अच्छी-अच्छी चीजें, अच्छे-अच्छे गुण हैं, ये सब हमें समाज से ही तो प्राप्त होते हैं। हमें समाज का कर्ज चुकाना है, इस तरह का विचार करना ही चाहिए। यानी दीनदयाल जी ने सीख दी कि हम समाज से, देश से इतना कुछ लेते हैं, जो कुछ भी है वो देश की वजह से ही तो है। इसलिए देश के प्रति अपना ऋण कैसे चुकाएँगे, इस बारे में सोचना चाहिए। ये आज के युवाओं के लिए बहुत बड़ा संदेश है। साथियों, दीनदयाल जी के जीवन से हमें कभी हार न मानने की भी सीख मिलती है। विपरीत राजनीतिक और वैचारिक परिस्थितियों के बावजूद भारत के विकास के लिए स्वदेशी मॉडल के विजन से वे कभी डिगे नहीं। आज बहुत सारे युवा बने बनाए रास्तों से अलग होकर आगे बढ़ना चाहते हैं। वे चीजों को अपनी तरह से करना चाहते हैं। दीनदयाल जी के जीवन से उन्हें काफी मदद मिल सकती है। इसलिए युवाओं से मेरा आग्रह है कि उनके बारे में जरूर जानें।